Shahi Swad में आप सबका बहुत स्वागत है। आप समझ ही गए होंगे आज हम क्या बनाने वाले हैं, matar aaloo ki sabji। यह सब्जी हर घर में बनती है और ठंड में यह सब्जी बहुत बनती है, लेकिन बिना आलू प्याज के आज हमारी रेसिपी से आप ये सब्जी बना के देखिएगा, देखिए कितनी स्वादिष्ट बनती है। फिर आप हर बार इसी तरह से ये सब्जी बनाएंगे। चलिए अब हम बनाते हैं aaloo matar ki sabji। ताज़े मटर की सब्जी बनाने के लिए यहाँ पर हम लेंगे 500 ग्राम mutter ke dane और हम तीन मीडियम साइज़ के आलू लेंगे जिनको लंबे पीसेस में मैंने काट लिया है, और 500 ग्राम ही हम एकदम पके हुए लाल टमाटर लेंगे। और एक हमने हरी मिर्ची बड़े टुकड़ों में काट ली है, थोड़ी अदरक हमने बड़े टुकड़ों में काट ली है, थोड़ा पुदीने की पत्ती ली है हमने और थोड़ा सा हरा धनिया गार्निश करने के लिए है। चलिए हम बनाते हैं मटर की सब्जी। हरी मिर्ची, अदरक, पुदीने की पत्ती और टमाटर, इनका हम मिक्सर जार में डाल करके पेस्ट बना लेंगे। दो बार में करके हमको ये पेस्ट बनाना पड़ेगा क्योंकि आधा किलो टमाटर हैं। यहाँ पर देखिए हमने टमाटर बिल्कुल पके हुए और एकदम लाल लिए हैं, तो इस पेस्ट का कलर कितना अच्छा आया है। इससे सब्जी का कलर भी बहुत अच्छा आएगा। अब गैस ऑन करके हम गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें तीन चार बड़े चम्मच हम ऑयल के डालेंगे। ऑयल को अच्छा गर्म होने देंगे, तब उसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे और एकदम से हम गैस बंद कर देंगे। फिर उसके अंदर हम सभी मसाले डालेंगे और मसालों को एक मिनट के लिए बंद गैस पर ही तेल में भून लेंगे। मसाले भूनने के बाद हम उसमें एकदम से टमाटर की पेस्ट डालेंगे ताकि ट-, मसाले जलने ना पाएँ। अब हम गैस ऑन कर लेंगे और टमाटर को हम लगातार चलाएंगे। हमने इस तरह से मसाले भून लिए, उससे सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है और सब्जी में स्वाद भी बहुत अच्छा आता है भुने हुए मसालों का। अब हम हाई फ्लेम पर कढ़ाई को ढक करके और टमाटर को अच्छे से पका लेंगे। इस वक्त पे टमाटर में से काफ़ी छींटे उड़ते हैं, इसलिए हम इसको ढक करके ही पकाएंगे। टमाटर आधा रह जाने तक हम इसको पकाएंगे। देखिए टमाटर तकरीबन आधा सूख गया है। अब इसके अंदर हम mutter ke dane डालेंगे जिसका वेट 500 ग्राम है। छीलने के बाद हमने इन दानों का वेट किया था जो 500 ग्राम था। अब इसके अंदर हम आलू के पीसेस भी डालेंगे और स्वाद के अनुसार हम इसके अंदर नमक भी डालेंगे। मैंने यहाँ एक चम्मच नमक डाला है। मटर, आलू और टमाटर को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इस पर ढक्कन ढकते हुए ही हम इसको पकाएंगे। हम इसको दो चार मिनट के लिए ढक के रखेंगे, फिर खोल करके अच्छे से हम इसको भूनेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे इसको और फिर से इसको हम ढक्कन ढक देंगे। इसी प्रोसीजर को हम कम से कम तीन चार पाँच बार दोहराएंगे और हम करीबन दस पंद्रह मिनट इस सब्जी को अच्छे से भूनेंगे।
देखिए सब्जी का कलर कितना अच्छा हो गया है। इसको हम लगातार भूनते हुए हमने सब्जी को पकाया है, इसलिए सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। टमाटर का रस इसमें अच्छी तरह से अंदर तक समा जाता है और सब्जी का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपके पास देसी टमाटर अवेलेबल हों तो आप आधे टमाटर देसी और आधे टमाटर ये वाले डालेंगे तो सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अभी मेरे पास वो देसी टमाटर अवेलेबल नहीं थे, इसलिए मैंने सिर्फ इसी टमाटर में सब्जी बनाई है। अब इसमें हम ग्रेवी के लिए पानी डालेंगे। हमारे यहाँ ये सब्जी तवा बाटी के साथ खाई जाती है, इसलिए हम इसमें ग्रेवी ज़्यादा रखते हैं। आपको ग्रेवी कम रखनी है तो आप कम पानी डालिए और फिर मीडियम आंच पर ढक्कन ढक करके इसको अच्छे से पाँच दस मिनट के लिए पका लीजिए। मैं अपने अगले वीडियोस में आपको बताऊंगी कि तवा बाटी किस तरह बनती है। वो इस सब्जी के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। अब सब्जी बन करके बिल्कुल तैयार है और हम इसको एक बाउल के अंदर परोस लेते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो उसको झटपट लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स रिलेटिव्स में शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक मेरी चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो झटपट से मेरी चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, क्योंकि आने वाले वीडियोस बहुत ही मज़ेदार होंगे। और bell icon को प्रेस ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इसी से आपको मेरे नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस आते रहेंगे। Thank you. अगर आपने मेरी रेसिपी ट्राई करी तो मुझे कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बताइए कि ये कैसी बनी और घर में सभी को कैसी लगी ये सब्ज़ी।